ओम शांति। मुरली का तारीख है इकतीस एक दो हजार उन्नीस। मीठे बच्चे, देही अभिमानी बनो तो विकल्प समाप्त हो जाएंगे। जब हम स्वयं को देह समझते हैं तब मन में बहुत बुरे विचार, बहुत विकल्प उत्पन्न होते हैं। जब हम स्वयं को आत्मा समझते हैं, आत्म अभिमानी बनने का प्रयास करते हैं, तब बुराई से हम मुक्त हो जाते हैं। मन में कोई भी विकल्प नहीं आता। मन में जो भी विकल्प है वो सब विकल्प आत्म अभिमानी बनने के बाद समाप्त हो जाते हैं। इसीलिए देही अभिमानी बनने का प्रयास करना है। देही अभिमानी बनने से किसी भी बात से डर नहीं लगेगा। जब हम स्वयं को आत्मा समझते हैं तब हम निर्भय बन जाते हैं। आत्मज्ञान हमें निर्भय बनाता है। आत्म अभिमानी बनने से हम डर से मुक्त हो जाते हैं। स्वयं को देह समझते ही बहुत सारे डर मन में उत्पन्न हो जाता है। देहधारी समझते ही, देह अभिमान में आते ही सबसे पहला डर मन में उत्पन्न होता है कि मेरे देह को क्या होगा, मेरा मृत्यु आ गई तो मैं क्या करूं, ऐसे ही संबंधियों की मृत्यु हो गई तो मैं क्या करूं। देह अभिमान में आने से मृत्यु का डर मन में उत्पन्न हो जाता है। ये जो मृत्यु का डर है, इस डर से मुक्त होने के लिए स्वयं को आत्मा समझना है। आत्म अभिमानी स्थिति में स्थित होने से हम डर से मुक्त हो जाते हैं। आत्मा समझते ही हमारा सर्व संबंधी सिर्फ एक प्रभु परमात्मा बन जाते हैं। परमात्मा को सर्व संबंधी बनाने के कारण ना देह को खोने का डर, ना मृत्यु का डर, ना देहधारियों को खोने का डर मन में होता है। इसीलिए आत्म अभिमानी बनना है। आत्म अभिमानी बनने से फिक्र से हो जाएंगे। जब हम स्वयं को आत्मा समझते हैं, देही अभिमानी बनने का प्रयास करते हैं, तब हम सर्व चिंताओं से मुक्त हो जाते हैं, निश्चिंत आत्मा बन जाते हैं, बेफिक्र बादशाह बन जाते हैं। अगर हम स्वयं को देह समझते हैं तो देह समझते ही अनेक प्रकार की चिंता मन में उत्पन्न हो जाती है। देह अभिमान में आते ही चिंता उत्पन्न हो जाती है। इसीलिए देह अभिमान को छोड़कर आत्म अभिमानी बनना है। जब हम आत्म अभिमानी बनते हैं, देही अभिमानी बनते हैं, तब हम चिंता से मुक्त निश्चिंत हो जाते हैं। प्रश्न, नए झाड़ की वृद्धि किस तरह से होती है और क्यों? ये जो नया झाड़ वृद्धि हो रही है, ये बहुत धीरे धीरे से वृद्धि होती है, जू मिसाल वृद्धि होती है। इस नए झाड़ की वृद्धि बहुत धीरे धीरे से होती है और जू मिसाल होती है। जैसे ड्रामा जू मिसाल चल रहा है, ऐसे ड्रामा अनुसार इस झाड़ की भी वृद्धि धीरे धीरे से होती है। ये झाड़ भी धीरे धीरे वृद्धि को पाता है, क्योंकि इसमें माया का मुकाबला भी बहुत करना पड़ता है। यहाँ पर हमें माया के साथ लड़ना पड़ता है, इसीलिए इस नए झाड़ की वृद्धि धीरे धीरे से होती है। बच्चों को देही अभिमानी बनने में मेहनत लगती है। अभी हमें देही अभिमानी बनना है, लेकिन तिरसठ जन्म से हम देह अभिमान में थे, इसीलिए अब जब देही अभिमानी बनने का प्रयास करते हैं तो देही अभिमानी बनना मुश्किल लगता है, क्योंकि हम देही अभिमानी बनने जाते हैं तो माया हमारे साथ युद्ध करने के लिए आ जाती है। माया हमें देह अभिमानी बनाती है, इसीलिए आत्म अभिमानी बनना हमें मुश्किल लगता है। देही अभिमानी बने तो बहुत खुशी रहे। अगर हम सदा खुशी में रहना चाहते हैं तो आत्म अभिमानी बनना पड़े। जब हम स्वयं को आत्मा समझते हैं तब हमारे मन में सदा खुशी रहती है।
जब हम स्वयं को देह समझते हैं तो अनेक प्रकार के दुख मन में उत्पन्न हो जाते हैं। इसीलिए देही अभिमानी बनना है, तब हम सदा खुशी में रहेंगे। सर्विस में भी वृद्धि हो। जब हम स्वयं को आत्मा समझते हैं, आत्मा समझकर जो भी सेवा हम करते हैं उस सर्विस में वृद्धि हो जाती है। अगर हम स्वयं देह अभिमान में रहकर किसी को ज्ञान सुनाने का प्रयास करेंगे तो ज्ञान का बाण उस आत्मा को नहीं लगेगा, वो आत्मा ज्ञानी नहीं बनेगी और सेवा में वृद्धि नहीं होगी। इसीलिए पहले देही अभिमानी बनकर सर्विस करना है, तब सर्विस की वृद्धि होती है। बाप और वर्षे की याद रहे तो बेड़ा पार हो जाए। अभी हमें सदा प्रभु परमात्मा की याद में रहना है और परमात्मा पिता के द्वारा जो स्वर्ग का राज्य भाग्य मिल रहा है उस राज्य भाग्य की याद में रहना है, तब हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। भगवान हमें इस विषय सागर से क्षीर सागर में ले जाने के लिए आए हैं। अभी हमें सतयुग में जाना है, इसीलिए सदा प्रभु परमात्मा की याद में रहना है और सतयुग की याद में रहना है। धारणा के लिए मुख्य सार। फर्स्ट पॉइंट, निर्माणता का गुण धारण करना है। अभी सर्व आत्माओं की सेवा करने के लिए हमारे अंदर निर्माणता का गुण होना चाहिए। अगर हमारे अंदर अहंकार होगा, अभिमान होगा, तो हम सर्व आत्माओं की सेवा कर नहीं सकते। भगवान स्वयं निरहंकारी है। भगवान स्वयं सेवक बनकर, सेवादारी बनकर सर्व आत्माओं की सेवा करते हैं। इसीलिए भगवान के समान निर्माणता का गुण धारण करके हमें भी सेवा करना है। निर्माणता का गुण को स्वयं में धारण करना है, जरा भी अहंकार में नहीं आना है। जब स्वयं विश्व का रचयिता परमात्मा निरहंकारी है, वो करण करावनहार है, वो करा रहा है, हम कर रहे हैं, तो हमें किस बात का अहंकार? यहाँ पर हमारा कुछ है ही नहीं। इसीलिए सेवादारी बनकर नम्रता से सेवा करना है, अहंकार से मुक्त हो जाना है। ऐसा महावीर बनना है जो माया हिला ना सके।
भगवान हमें महावीर बना रहे हैं। हमें अंगद के समान अचल अडोल स्थिति में स्थित होकर रहना है। माया हमें हिला ना सके ऐसी स्थिति बनानी है, इसीलिए महावीर बनना है। सेकंड पॉइंट, सभी को मन मनाभव का वशीकरण मंत्र सुनाना है। अगर मन को वश में रखना है तो मन मनाभव की स्थिति में स्थित होकर रहना है। मन मनाभव का मंत्र मन को वश करना सिखाता है, इसीलिए सदा मन को परमात्मा के साथ जोड़ना है और हर आत्मा को मन मनाभव का वशीकरण मंत्र सुनाना है। बहुत प्यार और धीरज से सबको ज्ञान की बातें सुनानी है। ज्ञान का सागर प्रभु परमात्मा हर रोज प्यार से हमें ज्ञान सुनाते हैं, ऐसे ही सभी आत्माओं को प्यार से ज्ञान सुनाना है और धीरज से ज्ञान की बातें हर आत्मा को सुनाना है। बाप का पैगाम सब धर्म वालों को देना है। सभी धर्म वाले दुनिया के सर्व आत्माएं परमात्मा के संतान हैं, इसीलिए सभी को परमात्मा का परिचय देना है। वरदान, हर श्रेष्ठ संकल्प को कर्म में लाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भवा। अभी हम मास्टर सर्वशक्तिमान हैं। मास्टर सर्वशक्तिमान माना संकल्प और कर्म समान हो। हमारा संकल्प और हमारा कर्म दोनों समान होना चाहिए। अगर संकल्प बहुत श्रेष्ठ हो और कर्म संकल्प प्रमाण ना हो तो मास्टर सर्वशक्तिमान नहीं कहेंगे। हम श्रेष्ठ संकल्प रचते हैं और श्रेष्ठ कर्म नहीं करते हैं तो हम मास्टर सर्वशक्तिमान कहला नहीं सकते। तो चेक करो, जो श्रेष्ठ संकल्प करते हैं वो कर्म तक है या नहीं। हम जो भी श्रेष्ठ संकल्प रच रहे हैं वो संकल्प सिर्फ संकल्प तक है या कर्म में भी उसको हम लाते हैं, इस बात को चेक करना है। मास्टर सर्वशक्तिमान की निशानी है कि जो शक्ति जिस समय आवश्यक हो वो शक्ति कार्य में आए। जिस समय कार्य में जिस शक्ति की आवश्यकता होती है उस शक्ति को कार्य में लगाने वाले को मास्टर सर्वशक्तिमान कहते हैं। स्थूल और सूक्ष्म सब शक्तियां इतना कंट्रोल में हो जो जिस समय जिस शक्ति की आवश्यकता हो उसे काम में लगा सके। हमारे कंट्रोल में हर एक शक्ति होनी चाहिए, क्योंकि हम मास्टर सर्वशक्तिमान हैं, इसीलिए सूक्ष्म शक्ति और स्थूल शक्ति दोनों हमारे कंट्रोल में होना चाहिए। जिस समय जिस शक्ति की आवश्यकता है उस समय उस शक्ति को कार्य में लगाना है। स्लोगन, ज्ञानी आत्मा बच्चों में क्रोध है तो इससे बाप के नाम की ग्लानि होती है। अभी हम ज्ञानी तो आत्मा बन गए हैं, हम ज्ञानी तो आत्मा बच्चे हैं, इसीलिए क्रोध का अंश भी हमारे मन में नहीं होना चाहिए। अगर हमारे मन में क्रोध होगा तो हम भगवान का नाम बदनाम कर देंगे, बाप की नाम की ग्लानि होगी, इसीलिए क्रोध से मुक्त होना है। ब्रह्मा बाप समान बनने के लिए विशेष पुरुषार्थ। ब्रह्मा बाप समान विघ्न विनाशक, अचल अडोल बन हर विघ्न को पार कर लो। अभी हमें ब्रह्मा बाप के समान विघ्न विनाशक बनना है। विघ्न विनाशक बनकर अचल अडोल स्थिति में स्थित होकर हर विघ्न को पार करना है। ऐसे अनुभव करो जैसे यहाँ विघ्न नहीं, एक खेल है। हमारे आगे विघ्न विघ्न रूप में ना आए, विघ्न हमें एक खेल लगे। पहाड़ राई के समान अनुभव हो। हमारे सामने पहाड़ जितना बड़ा विघ्न भी हो, लेकिन वो हमें राई समान अनुभव हो, क्योंकि नॉलेजफुल आत्माएं पहले से ही जानती है कि यह सब तो आना ही है, होना ही है, ये सब परिस्थितियां आना ही है। ये बात ज्ञानी आत्माएं पहले से ही जानती है। कभी क्यों क्या के प्रश्नों में उलझना नहीं। हम ज्ञानी आत्माएं हैं, हमारे मन में कभी कोई प्रकार का प्रश्न नहीं होना चाहिए। ये क्यों हुआ, ये कैसे हुआ, ऐसा क्यों हुआ, ऐसे प्रश्न हमारे मन में नहीं होना चाहिए। अभी हमें ब्रह्मा बाप के समान सर्व प्रश्नों से मुक्त प्रसन्न चित्त आत्मा बनना है। सदा ब्रह्मा बाप समान विघ्न विनाशक स्थिति में स्थित होकर रहना है। अच्छा, ओम शांति।